पिछली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि हम लोग कहीं जा रहे हैं तो कहां जा रहे हैं वो आज बताएंगे कुछ-कुछ तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि हम मॉल में जा रहे हैं लेकिन हम मतलब मैं और बाबाई के पापा गए थे बाबाई के एक्जाम था तो वो नहीं गया था हम लोग मॉल में आये हैं बाबाई के पापा के लिए कुछ ख़ईदारी करने उसके उनके कपरों के लिए और जूतों के लिए तो ये जो मॉल है ये पहले बिग बजार था तो अब स्मार्ट बजार बन चुका है और कुछ चेंजिस भी है तो हम लोग कपरों की जगा पहले धून ही नहीं पा रहे थे उसके बाद हमने देखा बहुत आ गया आने के बाद फिर हमें कपरों की जगा मिली बाबा के पापा की कपरे चोईस करने लेगे और मैंने इस मौके का पूरा पूरा फाइदा उठाया अनुना में प्रोथिम बाद स्मार्ट बजारे गिये चला मतलब मैं पहली बार स्मार्ट बजार गई थी तो मैंने कुछ डोर मैट देखे लेकिन मुझे बिलकुल भी रि इसके बाद मैं आ गई बाबाई के पापा के पास वह तब तक चॉइस कर रहे थे लेकिन मुझे भी कुछ पसंद नहीं आ रहा था शर्ट में और बाबाई के पापा को भी जो है कुछ खड़ी नहीं स्रीफ धूम आरेंगे अज़े का है कि इतने का है देखो तो ये चार हजार चार सुरुपए तो सुना आपने इस बैक का प्राइस चार हजार चार सुरुपए था तो हमारी तो और कट से बाहर है भई अज़े नहीं तो आपने अज़े अज़े नहीं पाँचन दो हो ड़को बोड़ो वेपर रहे याज़े लेकिश फुटकिस क्या मंदा में मुल्ट ये है साथ हजार का साथ हजार का है ये और ये है नौ हजार चार सो पचास रुपए ओ इधी का अच्छा है अब हम जा रहे हैं नीचे तो अभी हम लोग खड़े थे पेमेंट काउंटर में और बाबाई के पापा को मैंने लंबी से लाइन में खड़े होते हुए देखा लेकित मैं उस लाइन में खड़ी नहीं हुई मैं धून ले लेगी दूसरे लाइन जहां पर थोड़ा सक कम लोग लाइन में लगे हो तो मैंने धून के ही निकाला जहां पर सिर्फ दो ही लोग थे और मैं वहाँ जाके खड़ी होगे हम लोग जल्दी से पेमेंट क्लियर करके मार्ट बजल से निकल आए बहुत से लोग पहले ही लाइन में खड़े थे हमारे वो लोग रही गए खेर कोई बात नहीं यह सब हमने खड़ीद लिया है अब हम जा रहे हैं बाबाई के पापा के जूते खड़ीद ने अगर पसंद आया तो लेंगे नहीं तो नहीं लेंगे बाबाई के पापा ने फ जूते होते हैं वो ही उन्होंने खरीदा और यहां पे तो सेल सुरू हो गई है यह सब आप जो देख रहे हैं यह सब सेल के जूते हैं सेल में भिगने वाले जूते जूते तो मिल गए भाई बाबाई के पापा को पसंद भी आगे फिर हम लोग वहां से निकल आए यहां से तो चाट खाने का बड़ा मन था लेकिन बाबाई नहीं साथ में था ना उसे दिये वागर कैसे खा सकते हो दिल नहीं मानता है तो बाद में कभी बाबाई को यहां ले आओंगी तो चाट खाएंगे हम लोग तो अब हम लोग निकल पड़े हैं घर की और यह जूता पसंद किये हैं बाबाई के पपा ने और पैंट भी तो दोस्तों घर में आके सब चीजे रख लिया है और अभी जारा है फिर से मार्के बाबाई को ले लिया है अब आपरी है अब हम लोग आ चुके हैं रिस्टरेंट कुछ खाने के लिए आज घर में खाना खाने का मन नहीं है और घर में खाना मैंने पकाया भी नहीं है तो हम लोग आगे हैं रिस्टरेंट में ज्यादा कुछ खाएंगे नहीं रोटी ही खाएंगे हलका फुलका खाएंगे और तरणान और तरका दोस्त आपको पता है मैं जिस भी रेस्टूर्ण में जाती हो अहां का जो मेनु कार्ट होता है वो मैं अपने मोबाइल में एकwo ले आती हूं और फिर हम लोग कभी अगर मन करें कि उस रेस्ट रेस्टोर्ण में जाके फिर दुबारा खाना खाएंगे तो म पहले ही मेनू डिसाइड करके फिर मैं बाद में जाके वही ऑडर करके खाती इससे क्या होता है अगर बहुत भूख लगी हो तो टाइम बसता है मेनू डिसाइड करने में कि आप क्या खाऊगे तो बात करते करते घर पहुत गये हैं तो दोस्ता हम घर आ चुके हैं और अभी रात के पौने 11 बच चुके हैं हाँ देखिए घर लटा है तो पौने 11 बच चुके हैं और पुस्की शो चुकी है उसकी कहरे है कि में खाना नहीं करूंगी तुम लोग मुझे ले के क्यूं नहीं गए मम महीं कौल बहुत बधमास है को लिए नहीं अँद्र भूसर बच्छी Esse नहीं लगती है लेकिन हैं बहुत माल चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सबस्कुरीब जरूर कीजिएगए हम लोग मिलेंगे फिरट 1 नय वीडियो में और यह वीडियो आप लोग ने देखा है इसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया टा-टा-टा-टा एक शेयर सब्सक्राइब और सॉरी और सॉरी